Hello students, welcome to UPCISS O level M4 R5 series का लेक्चर नंबर 12 है और हम पिछले वीडियो में working of control system, types of control system, इन दोनों के बारे में पूरा कंप्लीट कर चुके हैं। हमारा अगला टॉपिक है कनेक्टिविटी मॉडल्स, जिसमें हम TCP IP and OSI model के बारे में पढ़ेंगे। तो आज हम इस वीडियो में OSI model के बारे में पूरा कंप्लीट करेंगे। तो देखिए TCP IP and OSI model क्या होते हैं। तो देखिए TCP IP and OSI model क्या है, ये दोनों connectivity model हैं। अब जब बात हम कनेक्टिविटी की करते हैं तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर हम नेटवर्क की बात कर रहे होते हैं। नेटवर्क चाहे छोटा हो, बड़ा हो, वायर्ड हो, वायरलेस हो, इससे नहीं मतलब है, ठीक है। connectivity model की जब बात करते हैं तो वो रिलेटेड होती है नेटवर्क से, ठीक है। तो जब भी हम नेटवर्क की बात करते हैं तो वहाँ पर हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर तो पहले से ही होता है। हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर यानी कि आपका कंप्यूटर, लैपटॉप, मोबाइल फ़ोन जो भी है वो सब क्या है, पहले से है। उसके ऊपर हमें क्या करना है, नेटवर्किंग करनी है, यानी कि एक नेटवर्क बनाना है ताकि हम डेटा शेयर कर सकें। बात समझ में आई? वैसे तो हम नेटवर्क के बारे में पढ़ चुके हैं, नेटवर्क के टाइप्स के बारे में पढ़ चुके हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर बात जब connectivity model की करते हैं तो connectivity model भी नेटवर्किंग से ही रिलेटेड है, यानी कि नेटवर्क से रिलेटेड है। तो हमारा जो नेटवर्क काम करता है वो एग्जैक्टली किस तरीके से काम करता है वो डिफाइन किया गया है OSI model में। बात समझ में आ गई, ठीक है। यानी कि हमारा जो नेटवर्क है वो किस तरीके से एक डिवाइस से दूसरी डिवाइस में डेटा को सेंड करता है, रिसीव करता है, यानी कि कम्युनिकेट करता है। यहाँ पर मान लेते हैं ये आपके दो डिवाइसेस हैं, वो लैपटॉप, कंप्यूटर कुछ भी हो सकते हैं। अगर इसके बीच में हमें डेटा सेंड या फिर उससे रिसीव करना हो तो इसके लिए हमें नेटवर्क की ज़रूरत पड़ेगी। और ये जो नेटवर्क है ये एग्जैक्टली किस तरीके से काम करता है ये डिफाइन करता है TCP/IP या फिर OSI model. बात समझ में आ गई? अभी दोनों के बारे में पढ़ेंगे तो दोनों में जो डिफरेंस है ये भी आपको समझ आ जाएगा। तो I think यहाँ पर इतना तो क्लियर हो गया होगा कि जो हम OSI model पढ़ने जा रहे हैं ये क्या है। ये डिस्क्राइब करता है कि हमारी जो नेटवर्क के बीच में जो डिवाइसेस हैं उनका जो कम्युनिकेशन होता है वो किस तरीके से होता है। और जो OSI model है ये बस एक थियोरेटिकल बेस मॉडल है। थियोरेटिकल का मतलब कि इसका कोई प्रैक्टिकल यूज नहीं है। जैसे HTTP protocol हो गए या नेटवर्किंग में और जो हार्डवेयर यूज होते हैं या जो सॉफ्टवेयर यूज होते हैं या फिर जो प्रोटोकॉल यूज होते हैं वो एग्जैक्टली प्रैक्टिकली यूज होते हैं। लेकिन जो OSI model है ये बस एक तरह से समझ सकते हैं एक एल्गोरिदम का काम करता है। जैसे जैसे आपने O level M3 में प्रोग्रामिंग पढ़ रखी है पाइथन, ठीक है। तो वहां पर क्या होता है, पाइथन यानी कि जो हमारी कोडिंग होती है उससे पहले हम क्या बनाते हैं, उसके पहले हम एल्गोरिदम एंड फ्लो चार्ट बनाते हैं। तो जो एल्गोरिदम एंड फ्लो चार्ट है उसको हम कह सकते हैं एक तरह से क्या है, ये थियोरेटिकल मॉडल है जिससे हम ये पता करते हैं कि हमारा जो प्रोग्राम है, जो कोड है, उसका फ्लो क्या है, उसकी प्लानिंग क्या है, उसको किस तरीके से मैनेज करना, उसका बिहेवियर क्या है। ये एल्गोरिदम और फ्लो चार्ट क्या है, एक तरीके से सिर्फ रेफरेंस मॉडल है, यानी कि थ्योरी है एक तरीके से हम कह सकते हैं। बात समझ में आ गई ना? इसका एल्गोरिदम एंड फ्लो चार्ट का लेना देना प्रैक्टिकल से नहीं होता, लेकिन फिर भी ये जरूरी है ताकि हम समझ सकें कि जो हमारा प्रोग्राम है वो किस तरह से वर्क करेगा या फिर वो किस तरह से काम करता है। बात समझ में आ गई? तो जिस तरीके से प्रोग्रामिंग यानी कोडिंग में एल्गोरिदम एंड फ्लो चार्ट होता है, बिल्कुल ठीक उसी तरीके से नेटवर्क मॉडल में यानी कि connectivity model में हमारे TCP/IP and OSI model होते हैं, जो कि सिर्फ थियोरेटिकल रेफरेंस को डिफाइन करते हैं कि हमारा जो नेटवर्क है वो किस तरह से काम करता है। अब इसके कुछ अपने लेयर्स होती हैं, ठीक है। लेयर्स का मतलब सीधा है कि उनको लेवल को डिफाइन कर दिया गया, ठीक है, कि जब हमारा डेटा जो है वो एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में जब ट्रांसमिट होता है, ठीक है, तो वो किस लेवल से होकर गुजरता है, इसी को यहाँ पर लेयर के रूप में यहाँ पर डिवाइड कर दिया गया है। अभी हम पढ़ेंगे OSI model में सेवन लेयर होती हैं, इसे 7 layer architecture भी कहा जाता है। तो बात करते हैं OSI model की। OSI model का पूरा नाम ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन है। इसे ISO यानी कि इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर स्टैंडर्डाइजेशन ने 1984 में विकसित किया था और इस मॉडल में सेवन लेयर होती है। OSI model किसी नेटवर्क में दो यूजर्स के बीच कम्युनिकेशन के लिए एक रेफरेंस मॉडल है। रेफरेंस मॉडल का मतलब सीधा है यही है कि नेटवर्क हमारा किस तरह से काम करता है, बस उस, उसी को यहाँ पर यह डिफाइन किया गया है। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर इस मॉडल की प्रत्येक लेयर दूसरे लेयर पर निर्भर नहीं होती। यहाँ पर ध्यान रखना, जो यहाँ पर हम सेवन लेयर अभी पढ़ेंगे तो एक लेयर दूसरे लेयर पर यहाँ पर डिपेंड नहीं होती। डिपेंड होना और ना होने का मतलब आपको पता होगा आई थिंक, ठीक है। डिपेंड होना या ना होने का मतलब सीधा है कि जैसे मान लेते हैं कि आपका जो सॉफ्टवेयर है, ठीक है, सॉफ्टवेयर कोई भी सॉफ्टवेयर हो, एप्लीकेशन हो, सिस्टम हो, तो जो भी सॉफ्टवेयर होते हैं वो हार्डवेयर पर डिपेंड होते हैं। वो किस पर डिपेंड होते हैं? हार्डवेयर पर डिपेंड होते हैं, क्योंकि जब तक हार्डवेयर नहीं होगा तो सॉफ्टवेयर का कोई मतलब ही नहीं है। यानी कि जब तक आपके पास कोई डिवाइस फिजिकली, कंप्यूटर, लैपटॉप कुछ नहीं होगा तब तक सॉफ्टवेयर का कोई मतलब नहीं है। तो पहले क्या होना चाहिए? हार्डवेयर, फिर क्या होना चाहिए? सॉफ्टवेयर। बात समझ में आ गई? तो सॉफ्टवेयर जो है वो हार्डवेयर पर डिपेंड होता है। बात समझ में आ गई? ये चीज़ क्लियर है। हालांकि वो बात अलग है कि जब तक सॉफ्टवेयर एंड हार्डवेयर दोनों का कॉम्बिनेशन नहीं होगा तब तक उसे हम यूज नहीं कर सकते, वो अलग बात है। यहाँ पर आपको हम सिर्फ डिपेंड और इंडिपेंडेंट का मतलब समझा रहे थे, ठीक है। तो जो लेयर्स होती हैं वो एक दूसरे के ऊपर डिपेंड नहीं होती, लेकिन एक लेयर से दूसरे लेयर में डेटा ट्रांसमिशन होता है। यानी कि जो सेवन लेयर है उसमें एक लेयर से दूसरी लेयर में, दूसरी से तीसरी लेयर में क्या होता है? डेटा ट्रांसमिट होता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो डिपेंड है। डिपेंड का मतलब ये हो गया कि उसके बिना वो दूसरी लेयर काम ही नहीं करेगी, जबकि ऐसा नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। OSI model एक रेफरेंस मॉडल है, अर्थात इसका इस्तेमाल रियल लाइफ में नहीं होता, बल्कि इसका इस्तेमाल केवल रेफरेंस के रूप में किया जाता है। यानी कि समझने और समझाने के लिए इसका यूज किया जाता है कि नेटवर्क जो है वो कैसे काम करता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। OSI model यह बताता है कि किसी नेटवर्क में डेटा या सूचना कैसे सेंड या रिसीव होते हैं। इस मॉडल के सभी लेयर का अपना अलग अलग काम होता है, जिससे कि डेटा एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम तक आसानी से पहुंच सके। OSI model यह भी डिस्क्राइब करता है कि नेटवर्क, हार्डवेयर तथा सॉफ्टवेयर एक दूसरे के साथ लेयर के रूप में कैसे कार्य करते हैं। मतलब यह भी डिस्क्राइब करता है कि हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर एक दूसरे के साथ कैसे काम करते हैं जब हम एक नेटवर्क का यूज करते हैं। इस मॉडल की सेवन लेयर होती हैं और प्रत्येक लेयर का अपना विशेष कार्य होता है। चलिए यहाँ पर पढ़ते हैं सेवन लेयर के बारे में। तो यहाँ पर टोटल सात लेयर होती हैं। यहाँ पर आप देखेंगे इस डायग्राम में, ये आपकी हो गई application layer, presentation layer, session layer, transport layer, network layer, data link and physical layer. बात समझ में आ गई आपको। ज़्यादातर केसेस में डायग्राम आपको इसी तरीके से मिलेगा जिसमें जो एप्लीकेशन लेयर होगी वो सबसे ऊपर होगी, लेकिन यहाँ पर जब इसको पढ़ा जाता है तो यहाँ पर फिजिकल लेयर जो होती है इसे पहली लेयर माना जाता है। OSI model की पहली लेयर कौन सी है?
फिजिकल लेयर है। ध्यान रखना, अगर कहीं भी आप डायग्राम देखेंगे तो एप्लीकेशन लेयर हमेशा आपको ऊपर मिलेगी, लेकिन नीचे से इसे पढ़ा जाता है, यानी कि जो फिजिकल लेयर होती है ये क्या होती है, पहली लेयर होती है। क्लियर है। फिर दूसरी लेयर कौन सी होती है, डेटा लिंक, तीसरी नेटवर्क, चौथी ट्रांसपोर्ट, सेशन, प्रेजेंटेशन और एप्लीकेशन। एप्लीकेशन लेयर जो होती है वो OSI model की सेवंथ लेयर होती है। बात समझ में आ गई, तो इतना क्लियर हो गया। अब यहाँ पर हम सातों लेयर के बारे में समझते हैं और डेटा हमारा जो है वो एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में या एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस में किस तरीके से ट्रांसमिट होता है इसको समझते हैं। चलिए, तो सबसे पहले बात करते हैं फिजिकल लेयर की। फिजिकल लेयर OSI model में फिजिकल लेयर सबसे नीचे की लेयर होती है या फिर OSI model की सबसे पहली लेयर जो होती है वो फिजिकल लेयर होती है। फिजिकल लेयर की सीधी सी बात है कि हम हार्डवेयर की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं? हार्डवेयर की बात कर रहे हैं। यह लेयर फिजिकल तथा इलेक्ट्रिकल कनेक्शन के लिए जिम्मेदार रहता है। जैसे कि वोल्टेज या डेटा रेट क्या होगा, ये किसकी जिम्मेदारी होती है, फिजिकल लेयर की, वोल्टेज वगैरह को मैनेज करना। इस लेयर में डिजिटल सिग्नल इलेक्ट्रिकल सिग्नल में बदल जाते हैं। जाहिर सी बात है कि जब आपका कंप्यूटर या जो भी डिवाइसेस होगी, अगर डिजिटल डिवाइस है तो वहाँ पर जो आप डेटा पढ़ रहे हैं, देख रहे हैं, यहाँ तक कि आप जो पीडीएफ में जो भी यहाँ पर लिखा हुआ है ये क्या है, एक डिजिटल डेटा है। ठीक है, डेटा का एक डिजिटल फॉर्म है। और जब ये डेटा ट्रेवल होता है तो ये क्या होता है, इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट हो जाता है, ताकि ये एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसमिट हो सके। ठीक है, तो यहाँ पर फिजिकल लेयर की ही जिम्मेदारी होती है डिजिटल सिग्नल को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में बदलना। इस लेयर में नेटवर्क की टोपोलॉजी अर्थात लेआउट ऑफ नेटवर्क का कार्य भी इसी लेयर में होता है। यानी कि जो नेटवर्क हमारा है, जैसे हमने टोपोलॉजी के बारे में पढ़ रखा है, mesh topology, tree topology, bus topology, star topology, तो कौन सी टोपोलॉजी है, ये काम किसका होता है, ये भी फिजिकल लेयर का ही काम होता है। ठीक है, फिर उसके बाद फिजिकल लेयर यह भी डिस्क्राइब करता है कि कम्युनिकेशन वायरलेस होगा या फिर वायर्ड होगा। ठीक है, मतलब कम्युनिकेशन यानी कि जो हमारा डेटा ट्रैवल होगा वो वायर्ड नेटवर्क के थ्रू होगा या वायरलेस के थ्रू होगा, ये भी फिजिकल लेयर ही डिफाइन करती है। ठीक है, डिफाइन करती है कहने का मतलब सीधा है कि वो आइडेंटिफाई करती है। ठीक है, मतलब ये इसी की जिम्मेदारी होती है। फिर उसके बाद यहाँ पर फंक्शन ऑफ फिजिकल लेयर, यहाँ पर जैसा कि हमने बताया कि ये सब क्या है, ये एक सिर्फ रेफरेंस मॉडल है, यानी कि समझने और समझाने के लिए, बाकी इसका प्रैक्टिकल यूज़ नहीं होता है। ठीक है, फिर यहाँ पर फंक्शन ऑफ फिजिकल लेयर में फिजिकल लेयर यहाँ डिफाइन करती है कि या दो या दो से अधिक डिवाइसेस आपस में फिजिकली कैसे कनेक्ट होती हैं। इसके द्वारा यह डिफाइन किया जाता है कि नेटवर्क में दो डिवाइसेस के मध्य कौन सा ट्रांसमिशन मोड होगा। अभी हम ट्रांसमिशन मोड के बारे में आगे देखेंगे इसी पीडीएफ में, जिसमें simplex, half duplex and full duplex, ये तीन ट्रांसमिशन मोड होते हैं। तो इन तीनों में से कौन सा ट्रांसमिशन मोड है, ये भी किसका काम होता है, फिजिकल लेयर का होता है, उसे आइडेंटिफाई करना। ठीक है, तो यहाँ पर आई थिंक ये चीज़ आपकी क्लियर हो गई होगी। और बाकी यह इन्फॉर्मेशन को ट्रांसमिट करने वाले सिग्नल को निर्धारित करता है, यानी कि डिजिटल सिग्नल को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करता है। ठीक है, चलिए, तो फिजिकल लेयर आपका क्लियर हो गया। फिजिकल लेयर यानी कि हार्डवेयर लेयर हो गई। ठीक है, फिर उसके बाद अगली लेयर है हमारी data link layer. Data link layer OSI model की दूसरी लेयर होती है, या फिर कहें नीचे से दूसरे नंबर की लेयर होती है। इस लेयर में दो सब लेयर होती हैं, एक होती है मैक और दूसरी होती है एलएलसी। मैक यानी कि मीडिया एक्सेस कंट्रोल, एलएलसी यानी कि लॉजिक लिंक कंट्रोल। ये डेटा लिंक लेयर की दो सब लेयर होती हैं।
इस लेयर में नेटवर्क लेयर द्वारा भेजे गए डेटा के पैकेट्स को डीकोड तथा इनकोड किया जाता है, ठीक है। डीकोड और इनकोड, डीकोड इनकोड का मतलब ये होता है कि हमारा जो डेटा होता है, एक तो होता है इंक्रिप्शन एंड डिक्रिप्शन जो कि प्रेजेंटेशन लेयर करती है, और एक होता है डीकोड और इनकोड। तो हमारा डेटा होता है वो डीकोड और इनकोड कौन करता है, डेटा लिंक लेयर करती है। बाकी अगर आप डीकोड इनकोड या फिर इंक्रिप्शन और डिक्रिप्शन के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो आप यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको कई सारे वीडियोस मिल जाएंगे, वहां से आप इन चारों चीज़ों को समझ सकते हैं। डीकोड और इनकोड का क्या मतलब है, इंक्रिप्शन एंड डिक्रिप्शन का क्या मतलब होता है, ठीक है। तो डी कोड और इनकोड कहाँ होता है, डेटा लिंक लेयर में होता है। यह लेयर यह भी इंश्योर करती है कि डेटा के पैकेट्स में कोई एरर ना हो, यानी कि वो एरर फ्री होने चाहिए। इस लेयर को फ्रेम यूनिट भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर जो डेटा हमारा होता है वो फ्रेम में डिवाइड होता है। अभी जो डेटा होता है वो फ्रेम क्या होते हैं, पैकेट्स क्या होते हैं और कौन से लेयर पर डेटा का क्या फॉर्म होता है वो हम अभी आगे देखेंगे। पहले लेयर्स के बारे में देख लेते हैं, फिर उसके बारे में और देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारा डेटा होता है वो किसमें होता है, फ्रेम में कन्वर्ट होता है, ठीक है। डेटा जो है वो डेटा लिंक लेयर पर फ्रेम में कन्वर्ट हो जाता है, इसलिए इसे फ्रेम यूनिट भी कहा जाता है। इस लेयर में डेटा ट्रांसमिशन के लिए दो प्रोटोकॉल प्रयोग होते हैं, एच डी एल सी यानी कि high level data link control और पी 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 यानी कि पॉइंट टू पॉइंट प्रोटोकॉल, ठीक है। तो ध्यान रखना यहाँ पर ये दो प्रोटोकॉल यूज होते हैं डेटा लिंक लेयर पर, एग्जाम में क्वेश्चन इससे पूछा जा सकता है। यहाँ पर डेटा लिंक लेयर के फंक्शन के बारे में बताया गया है, तो देखते हैं। यह layer physical raw bit stream को पैकेट में ट्रांसलेट करती है, यानी कि फिजिकल रॉ बिट स्ट्रीम का मतलब क्या हुआ, तो देखिए इससे पहले हमने फिजिकल लेयर के बारे में पढ़ा है। फिजिकल लेयर में क्या होता है कि जो डेटा होता है वो बिट के फॉर्म में कन्वर्ट होता है। फिजिकल लेयर क्या करती है, डेटा को बिट के फॉर्म में कन्वर्ट करती है, ठीक है। बिट क्या होता है, बिट का मतलब सीधा है वन या फिर जीरो, ठीक है। वन या फिर जीरो ये क्या होते हैं, बिट होते हैं, ठीक है। तो फाइनली डेटा जो होता है वो वन और जीरो के फॉर्म में ही हमारा ट्रैवल होता है, यानी एक जगह से दूसरी जगह जब डेटा ट्रांसमिट होता है तो वहाँ पर वो बिट के फॉर्म में यानी कि वन और जीरो के फॉर्म में ट्रैवल होता है। बात समझ में आ गई, ठीक है। तो फिजिकल रॉ बिट स्ट्रीम यानी कि जो फिजिकल लेयर जो डेटा जहाँ पर बिट के फॉर्म में होता है, तो जब वो डेटा डेटा लिंक लेयर को मिलता है यानी कि दूसरी लेयर को मिलता है, तो ये क्या करता है कि बिट स्ट्रीम को ये पैकेट्स यानी कि फ्रेम में ट्रांसलेट करता है, यानी कि फ्रेम में कन्वर्ट करता है। और यह लेयर इन फ्रेम में हेडर और ट्रेलर को ऐड करती है, ठीक है। इसके बारे में भी आगे हम देखेंगे। इसका मुख्य कार्य फ्लो कंट्रोल करना है। इसमें रिसीवर और सेंडर दोनों तरफ से एक नियत डेटा रेट को मेंटेन किया जाता है, जिससे कि कोई भी डेटा करप्ट ना हो। यानी कि कम्युनिकेशन के जो डेटा रेट होती है, डेटा रेट का मतलब कि डेटा जितनी स्पीड से आ रहा है उतनी ही स्पीड से हमें डेटा को रिसीव भी करना होता है, ठीक है। तो ये काम भी डेटा लिंक लेयर का होता है। जब दो या दो से अधिक डिवाइसेस एक कम्युनिकेशन चैनल से जुड़ी रहती हैं तब यह लेयर निर्धारित करती है कि किस डिवाइस को एक्सेस दिया जाएगा, ठीक है। तो ये सारे काम डेटा लिंक लेयर के होते हैं। तो physical layer, data link layer, फिर उसके बाद अगला हमारा है नेटवर्क लेयर। नेटवर्क लेयर यानी कि आईपी प्रोटोकॉल के बारे में आपने पढ़ा होगा। तो जो आईपी प्रोटोकॉल यानी इंटरनेट प्रोटोकॉल होता है वो नेटवर्क लेयर पर काम करता है। नेटवर्क लेयर OSI model की तीसरी लेयर है और इस लेयर में स्विचिंग तथा राउटिंग तकनीक का प्रयोग किया जाता है। स्विचिंग और राउटिंग ये क्या है, तो देखिए स्विचिंग के लिए हमें जरूरत पड़ती है स्विच की, जो कि नेटवर्किंग डिवाइस है, हार्डवेयर है, और राउटिंग के लिए जरूरत पड़ती है राउटर की, जो कि हार्डवेयर है, यानी कि नेटवर्किंग डिवाइस है। तो स्विचिंग और राउटिंग यहाँ पर होती है नेटवर्क लेयर में, ठीक है। और इसमें आईपी प्रोटोकॉल काम करता है। अब ये स्विचिंग और राउटिंग क्या होती है, देखिए इसके लिए हमें हमने बताया कि इसके लिए स्विच और इसके लिए राउटर की जरूरत पड़ती है। तो जो राउटर है वो आपने देखा होगा कि आपके घरों में भी लगा होगा, ठीक है, जिसके पास ब्रॉडबैंड कनेक्शन है तो वहाँ पर हमें राउटर मिलता है। राउटर से हम क्या कर सकते हैं, राउटर से हम एक राउटर से यानी कि एक हॉटस्पॉट डिवाइस से आप अपने फ़ोन को भी राउटर बना सकते हैं। फ़ोन में जब आप हॉटस्पॉट ऑन करते हैं और उसके जरिए दो या तीन लोग या एक या दो लोग कनेक्ट होते हैं तो वहाँ पर डेटा सभी से आ रहा होता है और आपके फ़ोन से हो करके फिर आगे जा रहा होता है, ठीक है। तो वहाँ पर क्या होता है कि आपका फ़ोन एज अ राउटर काम कर रहा होता है। अगर फ़ोन में आपने हॉटस्पॉट ऑन कर रखा है तो वो भी एक राउटर का काम करता है, ठीक है। तो राउटर का मतलब सीधा है कि डेटा कहाँ से आ रहा हो, कहाँ भेजना है। तो ये स्विचिंग और राउटिंग जो है वो आईपी एड्रेस की मदद से नेटवर्क लेयर पर ही होती है, ठीक है। जो इंटरनेट प्रोटोकॉल है वो कहाँ काम करता है, नेटवर्क लेयर पर। और आईपी एड्रेस जो होता है यानी कि इंटरनेट प्रोटोकॉल, उसे लॉजिकल एड्रेस भी कहते हैं, ठीक है। ध्यान रखना, लॉजिकल एड्रेस कहें या फिर आईपी एड्रेस कहें, एक ही बात है। तो ये काम कहाँ होता है, नेटवर्क लेयर पर होता है। तो आई थिंक यहाँ पर आप समझ चुके होंगे। नेटवर्क लेयर में जो डेटा होता है वह पैकेट के रूप में होता है और इन पैकेट को सोर्स से डेस्टिनेशन तक पहुँचाने का काम नेटवर्क लेयर का होता है। इस लेयर को पैकेट यूनिट भी कहा जाता है क्योंकि जो डेटा होता है वो यहाँ पर पैकेट के फॉर्म में होता है, ठीक है। डेटा नेटवर्क लेयर पर किस फॉर्म में होता है, पैकेट के फॉर्म में होता है, ठीक है। अब ये डेटा पैकेट्स क्या होते हैं, ठीक है, इनके बारे में जब हमने ये पढ़ा था O level M one R five में कि इंटरनेट कैसे काम करता है, तो वहाँ पर हमने एग्जैक्टली समझा था कि इंटरनेट कैसे काम करता है, किस तरीके से पैकेट में डेटा टूटता है और कैसे आगे जुड़ता है, ये सब हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। O level के एम वन आर फाइव में किस वीडियो में ये हमें याद नहीं है, ये आप देख लें। फंक्शन ऑफ नेटवर्क लेयर, अब बात करते हैं नेटवर्क लेयर के फंक्शन की। नेटवर्क लेयर की मुख्य जिम्मेदारी इंटर नेटवर्किंग की होती है या अलग अलग डिवाइसेस में लॉजिकल कनेक्शन उपलब्ध कराती है। मतलब सीधी सी बात है कि नेटवर्क लेयर का काम एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस में डेटा को आ, मतलब डेस्टिनेशन तक पहुंचाना, मतलब उसको एक तरह से फैच करना कि कौन सा रूट रहेगा और कौन सा रास्ता सही है। बस ये आईपी एड्रेस की मदद से ये ढूंढती है और बीच में यूज करती है स्विचिंग और राउटिंग तकनीक का, ठीक है। यह फ्रेम के हेडर में सोर्स और डेस्टिनेशन एड्रेस को ऐड करती है। सोर्स और डेस्टिनेशन यानी सोर्स जहां से मैसेज भेजा जा रहा है और डेस्टिनेशन जहां पर मैसेज पहुंचना है, उन दोनों के जो एड्रेस होते हैं वो फ्रेम के हेडर में ऐड करती है। फ्रेम यानी कि जो हमारा डेटा होता है वो किस फॉर्म में होता है, फ्रेम कहें या फिर पैकेट, वो डेटा पैकेट के फॉर्म में होता है और हर एक पैकेट पर हेडर लेवल लगाया जाता है और उस हेडर लेवल में सोर्स और डेस्टिनेशन दोनों का क्या होता है, एड्रेस होता है। जिस तरीके से अगर आप मान लेते हैं एक लेटर, ठीक है, एक लेटर, ठीक है, पेपर की बात कर रहे हैं, एक लेटर अगर आप पोस्टमैन के द्वारा अगर किसी दूसरे एड्रेस पर भेजना चाहेंगे तो उस लेटर के अंदर क्या होगा, आपका डेटा, आपने जो एप्लीकेशन या जो भी लिख रखा है उसके अंदर होगा। लेकिन उस लेटर के हेडर पर, जिसे हम लेवल कहते हैं, जहां पर जो रिसीव करने वाला होता है उसका एड्रेस, उसका नाम, कॉन्टैक्ट नंबर, ये सारी डिटेल होती है। तो वो क्या होता है, उस लेटर का हेडर होता है और ये पूरा क्या होता है, एक पैकेट होता है और वो सही एड्रेस पर तभी पहुंचेगा जब उसका हेडर सही हो, ठीक है। तो ये काम कौन करता है, ये नेटवर्क लेयर करती है। जो हमारे फ्रेम होते हैं उसके हेडर में सोर्स और डेस्टिनेशन का जो आईपी एड्रेस होता है उसे डालती है। एड्रेस का इस्तेमाल इंटरनेट में डिवाइसेस को आइडेंटिफाई करने के लिए किया जाता है। ये तो आपको पता ही है कि कोई भी नेटवर्क हो या इंटरनेट हो, उसमें डिवाइसेस की पहचान किससे होती है, उसके एड्रेस से होती है, यानी कि आईपी एड्रेस, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। इस लेयर का काम राउटिंग का भी है। यह सबसे अच्छा पाथ यानी कि रास्ता निर्धारित करती है। राउटिंग का मतलब सीधा है, राउटिंग का मतलब कि हमारा जब डेटा एक राउटिंग डिवाइस तक यानी राउटर तक पहुंचता है तो राउटर ये देखता है कि हमारा डेटा कहाँ जाना है और उसके लिए कौन सा रूट सही है, उसी हिसाब से वो डेटा को राउट कर देता है यानी कि मोड़ देता है, सीधी सी बात है, ठीक है। फिर बात करते हैं ट्रांसपोर्ट लेयर की। ट्रांसपोर्ट लेयर OSI model की चौथी लेयर है और ट्रांसपोर्ट लेयर पर ही हमारा काम करता है टीसीपी प्रोटोकॉल। वैसे तो हम टीसीपी और आईपी को जब भी पढ़ते हैं एक साथ पढ़ते हैं, लेकिन टीसीपी जो है ये ट्रांसपोर्ट लेयर पर काम करता है, जबकि जो आईपी है वो नेटवर्क लेयर पर काम करता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो ट्रांसपोर्ट लेयर है वो OSI model की चौथी लेयर है और इस लेयर का प्रयोग डेटा को नेटवर्क के मध्य में से सही तरीके से ट्रांसफर किया जाता है। इस लेयर का कार्य दो कंप्यूटर के मध्य कम्युनिकेशन को उपलब्ध कराना भी है, इसे सेगमेंट यूनिट भी कहा जाता है, ठीक है। तो ट्रांसपोर्ट लेयर का मुख्य कार्य डेटा को एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर तक ट्रांसमिट करना है, यानी कि डेटा को ले जाने की जिम्मेदारी किसकी है, ट्रांसपोर्ट लेयर की, और सही एड्रेस पर जाएगा कि नहीं जाएगा ये किसकी जिम्मेदारी है, नेटवर्क लेयर की, ठीक है। बात समझ में आ गई। तो ट्रांसपोर्ट लेयर के लिए टीसीपी प्रोटोकॉल यूज होता है और नेटवर्क लेयर के लिए आईपी प्रोटोकॉल यूज होता है। इसीलिए कहा जाता है कि इंटरनेट में टीसीपी और आईपी ये दो मेन प्रोटोकॉल हैं, क्योंकि इसकी जिम्मेदारी होती है कि जो डेटा है वो सही एड्रेस पर पहुंचे और इसकी जिम्मेदारी होती है डेटा को ले जाने की, ठीक है। तो ट्रांसपोर्ट लेयर पर टीसीपी काम करता है। जब यह लेयर ऊपरी लेयर से मैसेज को रिसीव करती है तो यह मैसेज को बहुत सारे सेगमेंट में विभाजित कर देती है और प्रत्येक सेगमेंट का एक सीक्वेंस नंबर होता है, यानी कि डेटा को क्या करता है, पैकेट्स में कौन डिवाइड करता है, ट्रांसपोर्ट लेयर, ठीक है। ट्रांसपोर्ट लेयर क्या करती है, डेटा को पैकेट्स में डिवाइड कर देती है और हर पैकेट का एक सीक्वेंस नंबर होता है, ठीक है, जिससे प्रत्येक सेगमेंट को आसानी से आइडेंटिफाई किया जा सके। अब जो डेटा है वो पैकेट्स में किस तरह से डिवाइड होता है ये हमने बताया, हम समझ चुके हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। यह दो प्रकार की सर्विस प्रदान करती है, कनेक्शन ओरिएंटेड यानी कि टीसीपी और कनेक्शनलेस यानी कि यूडीपी। यह फ्लो कंट्रोल और एरर कंट्रोल दोनों प्रकार के कार्यों को करती है, ठीक है। फ्लो कंट्रोल यानी कि डेटा को ले जाने की जिम्मेदारी है और एरर भी कंट्रोल करती है। फिर बात करते हैं सेशन लेयर की। सेशन लेयर OSI model की पांचवी लेयर है जो कि बहुत सारे कंप्यूटर के मध्य कनेक्शन को कंट्रोल करती है। सेशन लेयर दो डिवाइसेस के मध्य कम्युनिकेशन के लिए सेशन उपलब्ध कराता है। सेशन क्या होता है, तो सेशन का मतलब सीधा है कि जैसे आपने अपने कंप्यूटर में ब्राउजर में कोई वेबसाइट ओपन की, ठीक है, तो वेबसाइट जब आपने ओपन की तो वहाँ पर आपका सेशन बना, वहाँ पर क्या हुआ, सेशन आप, आपका बना। फिर आपने उस वेबसाइट में कुछ और सर्च किया, स्क्रॉल किया, ये किया, वो किया, तो वहाँ पर सेशन आपका चल रहा है, मैनेज हो रहा है। और जब आपने उस वेबसाइट को बंद कर दिया यानी क्लोज कर दिया तो वहाँ पर सेशन आपका हो गया टर्मिनेट। और इस तरह से आपने अपने ब्राउज़र पर हो सकता है कि नए नए टैब ओपन करके बहुत सारी वेबसाइटें आपने ओपन कर रखी हों, तो वो सब अलग अलग सेशन होते हैं। एग्जाम्पल के लिए जैसे आपने अपने ब्राउज़र में दो टैब ओपन किए, ठीक है, दो टैब ओपन किए और एक टैब में आपने मान लेते हैं कि आ, किसी एस बी आई बैंक की नेट बैंकिंग ओपन कर रखा है, लॉगिन कर रखा है, और एक में आपने H D F C bank का जो है नेट बैंकिंग लॉगिन कर रखा है। तो दोनों ये अलग अलग सेशन है। अगर आप इसे बंद करेंगे तो ये सेशन टर्मिनेट होगा, अगर आप इसको बंद करेंगे तो ये सेशन टर्मिनेट होगा, ठीक है, यानी कि बनेगा टर्मिनेट होगा। तो ये काम किसका होता है, सेशन लेयर का। तो सेशन लेयर का मतलब समझ में आ गया, सेशन लेयर है जो कि सेशन को मैनेज करती है। आसान शब्दों में कहें तो सेशन लेयर का मुख्य कार्य यह देखना है कि किस प्रकार कनेक्शन को इस्टेब्लिश करना है, यानी बनाना है, मेंटेन करना है और उसे टर्मिनेट करना है। तो ये काम किसका है, सेशन लेयर का होता है। यहाँ पर फंक्शन ऑफ सेशन लेयर, तो सेशन लेयर जो है वह डायलॉग कंट्रोलर की भांति कार्य करती है। यह दो प्रोसेस के मध्य डायलॉग को क्रिएट करती है या सिंक्रोनाइज के कार्य को भी पूरा करती है, अर्थात जब भी ट्रांसमिशन में कोई एरर आती है तो ट्रांसमिशन को दोबारा किया जाता है, ठीक है। तो ये बात हो गई सेशन लेयर की। अब बात करते हैं प्रेजेंटेशन लेयर की। प्रेजेंटेशन लेयर OSI model का छठवां लेयर है, यानी कि सिक्स नंबर पर आती है। इस लेयर का प्रयोग डेटा को इनक्रिप्शन तथा डिक्रिप्शन के लिए किया जाता है। ध्यान रखना, इनकोड और डीकोड डेटा कहाँ होता है, डेटा लिंक लेयर पर, और इनक्रिप्शन और डिक्रिप्शन कहाँ होता है, प्रेजेंटेशन लेयर पर, ठीक है। इसे डेटा कंप्रेशन के लिए भी प्रयोग में लिया जाता है, ठीक है। डेटा कंप्रेशन क्या होता है, कंप्रेशन का मतलब डेटा सीधा है कि जब डेटा आपका ट्रैवल होता है तो डेटा कंप्रेस हो जाता है। कंप्रेस से क्या होता है कि आपका डेटा मान लेते हैं कि अगर 100 एमबी का है तो कंप्रेस होने के बाद हो सकता है कि वो 90 एमबी का हो जाए, उसमें जो एक्स्ट्रा स्पेसेस या जो भी होगा वो कंप्रेस हो जाता है। तो कंप्रेशन का मतलब सीधा है कि आपका डेटा अगर 100 एमबी का है तो वो 90 एमबी का, मतलब यहाँ पर समझाने के लिए आपको बताया, इतना बचेगा, यानी कम हो जाएगा, ठीक है। और कंप्रेशन के बाद जब दूसरे कंप्यूटर में पहुंचेगा तो वापस से डीकम्प्रेस हो जाएगा, यानी आपने भेजा सौ एमबी का है तो उसे मिलेगा भी सौ एमबी का, लेकिन जब ट्रैवल हो रहा था तो वो डेटा कंप्रेस था, ठीक है, जिसकी वजह से जो आपका ट्रैवल टाइम है वो बचेगा, ठीक है। तो इसे डेटा कंप्रेशन के लिए भी प्रयोग में लिया जाता है और यह लेयर ऑपरेटिंग सिस्टम से संबंधित होती है, ठीक है। तो देखिए जो प्रेजेंटेशन लेयर है और इससे पहले जो हमने सेशन लेयर पढ़ा है और जो आगे एप्लीकेशन लेयर पढ़ेंगे, ये तीनों जो लेयर हैं ये सॉफ्टवेयर पर वर्क करती हैं, ठीक है। ये कहाँ काम करती हैं, सॉफ्टवेयर पर। और बाकी इसके आगे जब बात पहुँचती है ट्रांसपोर्ट लेयर तक तो वहाँ से हमारा हार्डवेयर भी उसमें इंक्लूड हो जाता है, ठीक है। जब बात ट्रांसपोर्ट लेयर पर पहुंचती है तो उसमें हमारा हार्डवेयर भी इंक्लूड हो जाता है, ठीक है। यहाँ पर सेशन, प्रेजेंटेशन और एप्लीकेशन, ये तीनों लेयर जो होती हैं ये एक तरह से सॉफ्टवेयर पर ही, सॉफ्टवेयर बेस्ड होती हैं, यानी कि सॉफ्टवेयर पर ही काम करती हैं। फंक्शन ऑफ प्रेजेंटेशन लेयर, इस लेयर का कार्य इनक्रिप्शन का होता है, प्राइवेसी के लिए इसका यूज किया जाता है, ठीक है। इनक्रिप्शन और डिक्रिप्शन जो होता है वो प्राइवेसी के लिए किया जाता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं कि आपने हेलो, ठीक है, यहाँ पर हेलो किसी को भेजना है, तो हेलो अगर आप डायरेक्टली इस तरह से भेज देंगे, इसको सही से लिख लेते हैं, ठीक है, ठीक है, हेलो अगर आप इस तरह से मैसेज किसी को डायरेक्टली भेजेंगे तो कोई भी बीच में इसे देख के आसानी से रीड कर सकता है। लेकिन अगर आप इसको इनक्रिप्ट कर दे तो इनक्रिप्ट यहाँ पर समझाने के लिए आपको बस बता रहे हैं, ठीक है। जब इसका इनक्रिप्शन होगा तो क्या कर सकते हैं, इसको हम किसी कोड वर्ड के माध्यम से, ठीक है, किसी कोड वर्ड के माध्यम से इसे हम आ, इन वर्ड को आगे पीछे कर सकते हैं। बात समझ में आई, ठीक है। जैसे इसका इनक्रिप्शन हम इस तरह से भी कर सकते हैं कि जो ए से जेड तक आपके 26 अल्फ़ाबेट होते हैं, ए से जेड तक जो आपके 26 अल्फ़ाबेट होते हैं, तो उसमें एच की पोजीशन क्या होती है वो यहाँ पर उसका हम नंबर दे सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं कि एच की पोजीशन जो है वो मान लेते हैं 9 है, ठीक है, एक बस समझाने के लिए, वरना कैलकुलेट करना पड़ेगा तो टाइम लगेगा।
ठीक है। तो एच की पोजीशन 9 है और ई की पोजीशन मान लेते हैं 4 है और एल की पोजीशन जो है वो मान लेते हैं, अ, 11 है, फिर 11 है और यहाँ पर ओ की पोजीशन मान लेते हैं यहाँ पर, अ, 20 है, ठीक है, बस समझाने के लिए। तो इस तरह से अगर आप मैसेज भेजेंगे तो ये एक क्या हो गया, इस डेटा का इनक्रिप्शन हो गया, ठीक है। तो इसे आसानी से कोई रीड नहीं कर सकता और आपको इसके बारे में पहले से पता होगा, ठीक है। तो इसे आप वापस से डिक्रिप्ट कर लेंगे, यानी कि इसका डिक्रिप्शन कर लेंगे। तो ये हो गया इनक्रिप्शन और डिक्रिप्शन, इस तरह से डेटा का होता है। लेकिन जो कंप्यूटर में होता है इसका इनक्रिप्शन और डिक्रिप्शन की प्रोसेस अलग होती है। हालांकि डेटा अगर आपका इनक्रिप्ट है तो उसे डिक्रिप्ट करने में हैकर्स को बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता, ठीक है, लेकिन फिर भी यहाँ पर प्राइवेसी के लिए एक, एक स्टेप है ये, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्राइवेसी के लिए इसका यूज़ किया जाता है। इसका मुख्य कार्य कंप्रेशन का भी है और कंप्रेशन बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि हम डेटा को कंप्रेस करके उसके साइज को कम कर सकते हैं, ठीक है। तो प्रेजेंटेशन लेयर समझ में आ गया। अब बात करते हैं एप्लीकेशन लेयर। जो एप्लीकेशन लेयर होती है इसी पर यूजर, यूजर यानी कि हम लोग जब इंटरनेट एक्सेस करते हैं, कोई भी नेटवर्क चलाते हैं, तो हम जो काम कर रहे होते हैं वो एग्जैक्टली कहाँ कर रहे होते हैं, एप्लीकेशन लेयर पर कर रहे होते हैं। और उस एप्लीकेशन लेयर पर जो भी हम काम कर रहे हैं वहाँ से अगर कोई मैसेज यानी कि डेटा अगर हम सेंड करते हैं तो वो एक एक करके एप्लीकेशन लेयर पर पहुंचता है, फिर एप्लीकेशन लेयर से प्रेजेंटेशन, प्रेजेंटेशन से और इस तरह से ऑर्डर बाय ऑर्डर वो लास्ट तक फिजिकल लेयर और फिजिकल लेयर से वो फिर डेटा ट्रांसमिट होता है। इसके बारे में आगे हम समझाएंगे और आगे डायग्राम भी दिया गया है, ठीक है। तो एप्लीकेशन लेयर OSI model का सातवां यानी कि सबसे उच्चतम लेयर है। एप्लीकेशन लेयर का मुख्य कार्य हमारी वास्तविक एप्लीकेशन यानी कि जो हम जिस पर एग्जैक्टली काम करते हैं, ठीक है, उसके बीच में वो इंटरफेस का काम करता है। एप्लीकेशन लेयर एंड यूजर के सबसे नज़दीक होता है, यानी कि हम लोग एंड यूजर हैं, ठीक है, इसके सबसे नज़दीक होता है। इस लेयर के अंतर्गत H T T P, F T T P, S M T P, N F C ये सारे प्रोटोकॉल किस में आते हैं, एप्लीकेशन लेयर में। क्योंकि अगर एच टी टी पी प्रोटोकॉल कहाँ पर यूज होता है, जब हम आ, कोई भी वेबसाइट यानी इंटरनेट पर कुछ भी सर्च करते हैं तो वो एच टी टी पी प्रोटोकॉल की जिम्मेदारी होती है। एफ टी पी यानी कोई फाइल ट्रांसफर करते हैं तो F T P, S M T P, ठीक है, तो ये सब प्रोटोकॉल के बारे में आपको पता है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर एप्लीकेशन लेयर के फंक्शन को समझते हैं। एप्लीकेशन लेयर के द्वारा यूजर रिमोट कंप्यूटर से फाइल को एक्सेस कर सकता है और वो फाइल को रिट्रीव कर सकता है। यह ईमेल को फॉरवर्ड और स्टोर करने की सुविधा भी देती है। इसके द्वारा हम डेटाबेस की डायरेक्टरी को एक्सेस कर सकते हैं, मतलब एप्लीकेशन लेयर पर जो काम होते हैं वो हम सारे कर सकते हैं। किसी डेटाबेस की डायरेक्टरी को एक्सेस करने का मतलब सीधा है कि आपका डेटाबेस है वो जिस भी फोल्डर यानी फोल्डर डायरेक्टरी का मतलब सीधा होता है फोल्डर यानी कि उसका एड्रेस, ठीक है, तो उसको भी हम एक्सेस कर सकते हैं। तो ये सारे काम एप्लीकेशन लेयर पर होते हैं। अब यहाँ पर आप थोड़ा सा डिटेल में समझ लीजिए कि जो आपका OSI model है वो एग्जैक्टली काम कैसे करता है। अब देखिए OSI model के बारे में समझ चुके, connectivity model है क्या है वो पढ़ चुके, ठीक है, और हमने सातों लेयर के बारे में भी समझ लिया। अब जब हम एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में डेटा को सेंड करते हैं तो एग्जैक्टली क्या होता है इसको समझते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो आपका कंप्यूटर है इसे मान लेते हैं सेंडर, ठीक है, इसे क्या मान लेते हैं सेंडर, यानी ये डेटा को सेंड कर रहा है और ये क्या कर रहा है, रिसीव कर रहा है। ध्यान से समझिए, सेंडर जब डेटा को सेंड करता है, अब सेंड का मतलब क्या कि आपने व्हाट्सअप किया, मेल किया, उसी को सेंड माना जाएगा? नहीं, यहाँ तक कि अगर आपने ब्राउजर पर कुछ सर्च भी किया है तो वो भी एक तरह से डेटा क्या हो रहा है, सेंड ही हो रहा है। बात समझ में आ गई ना।
अगर आपने ब्राउज़र पर कोई भी वेबसाइट सर्च किया, कुछ भी किया, तो वहाँ पर भी क्या हो रहा है, वो डेटा सेंड हो रहा है, ठीक है, क्योंकि वो डेटा सेंड ही हो रहा होता है। तो बात समझ में आ गई। तो यहाँ पर ये क्या है आपका सेंडर और ये क्या है रिसीवर। तो जब आपने कुछ भी सेंड किया, कुछ भी सेंड करने का मतलब आपने कुछ सर्च किया, मेल किया, व्हाट्सअप किया, कुछ भी किया, तो सबसे पहले जो आप काम कर रहे हैं वो कहाँ कर रहे हैं, एप्लीकेशन लेयर पर कर रहे हैं। अब अगर आपने मेल किया है तो S M T P protocol use होगा, कुछ ब्राउजर पर सर्च किया है तो H T T P protocol use होगा, कुछ अगर आपने कोई फाइल है जो कि डाउनलोड या अपलोड कर रहे हैं तो वहाँ पर एफ टी पी प्रोटोकॉल यूज़ होगा। तो प्रोटोकॉल कोई भी यूज़ हो वो एप्लीकेशन लेयर की जिम्मेदारी है। फिर वो डेटा पहुँचता है प्रेजेंटेशन लेयर पर। प्रेजेंटेशन लेयर पर क्या होता है कि वो जो हमारा डेटा होता है, डेटा का मतलब जो भी हमने मैसेज सेंड किया है, जो भी रिक्वेस्ट हमने की है, वो डेटा क्या होगा, सबसे पहले तो प्रेजेंटेशन लेयर पर वो डेटा कंप्रेस होगा। हमने पढ़ा है ना, प्रेजेंटेशन लेयर क्या करेगी, डेटा को कंप्रेस करेगी और कंप्रेस करने के साथ साथ में क्या करेगी, डेटा को इनक्रिप्ट करेगी। पहले क्या होगा, डेटा का इनक्रिप्शन। पहले क्या होगा, डेटा का इनक्रिप्शन। ध्यान से समझ लेना, जो हम काम कर रहे हैं वो एप्लीकेशन लेयर पर कर रहे हैं। यहाँ पर हमारा जो डेटा का फॉर्म है वो क्या है, डेटा ही है, ठीक है, जिसे हम आसानी से हम भी रीड कर सकते हैं, वो डेटा ही है। लेकिन जैसे ही वो डेटा प्रेजेंटेशन लेयर पर पहुंचा, प्रेजेंटेशन लेयर पर डेटा कब पहुंचेगा, जब आप कोई रिक्वेस्ट भेजेंगे यानी कि मैसेज सेंड करेंगे, तो वहाँ पर प्रेजेंटेशन लेयर पर दो काम होंगे। पहला डेटा कंप्रेस होगा और दूसरा क्या होगा कि यहाँ पर वो डेटा इनक्रिप्ट होगा। फिर उसके बाद आगे पहुंचेगा सेशन लेयर पर। सेशन लेयर जिसका काम सेशन को मैनेज करना होता है। तो ये एक्चुअली ये जो तीनों लेयर है, ठीक है, ये जो आपकी एप्लीकेशन लेयर, प्रेजेंटेशन लेयर और सेशन लेयर है, ये तीनों सॉफ्टवेयर बेस्ड हैं, ठीक है। फिर यहाँ पर जब डेटा पहुंचता है आपका ट्रांसपोर्ट लेयर पर, तो आपका डेटा जो कि ऑलरेडी कंप्रेस हो चुका है और इनक्रिप्ट हो चुका है, वो डेटा यहाँ ट्रांसपोर्ट लेयर पर क्या होगा, पैकेट्स के फॉर्म में डिवाइड होगा। पैकेट्स के फॉर्म में डिवाइड होगा। ट्रांसपोर्ट लेयर उस डेटा को पैकेट में डिवाइड करेगा और हर एक पैकेट का अपना एक सीक्वेंस नंबर देगा, जिससे कि उसे वापस से, मतलब पैकेट जब हम यहाँ पर तोड़ेंगे उसे जब वापस से जोड़ा जाए तो सही सीक्वेंस में जोड़ा जाए। फिर यहाँ पर आगे बढ़ेगा डेटा और पहुंचेगा नेटवर्क लेयर के पास। नेटवर्क लेयर की जिम्मेदारी होगी कि हमें सोर्स का जो आईपी एड्रेस यानी इस कंप्यूटर का आईपी एड्रेस क्या है और जहां पहुंचना है उस कंप्यूटर का आईपी एड्रेस क्या है, वो क्या करेगा, हर एक डेटा के पैकेट में हेडर में वो इंक्लूड कर देगा कि इसका एड्रेस क्या है और इसका एड्रेस क्या है, यानी कहाँ से कहाँ तक पहुँचना है। ये नेटवर्क लेयर की जिम्मेदारी है। ये वो आईपी एड्रेस जो है वो सोर्स और डेस्टिनेशन दोनों के आईपी एड्रेस को हर एक पैकेट में हेडर फाइल में डाल देगा। बात समझ में आ गई। तो नेटवर्क लेयर में हो गया डेटा। यहाँ पर अभी क्या है, पैकेट्स के फॉर्म में है। फिर जब यहाँ पर डेटा लिंक लेयर पर पहुंचेगा, हमारा डेटा जो है वो डेटा लिंक लेयर पर पहुंचेगा, ठीक है, तो ये डेटा क्या होगा, फ्रेम्स में डिवाइड हो जाएगा, ठीक है, फ्रेम में बटेगा डेटा। जब फ्रेम में बटेगा, फिर आगे जब डेटा पहुंचेगा तो यहाँ पर डेटा हमारा बिट के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। और इन सभी लेयर पर अलग अलग प्रोटोकॉल काम करते हैं, ठीक है, अलग अलग काम को करने के लिए अलग अलग टाइप के प्रोटोकॉल हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जब फाइनली हमारा डेटा फिजिकल लेयर पर पहुंचेगा तो यहाँ पर वो डिजिटल डेटा जो है वो इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट होगा, जिसे हम बिट कहते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पर ये डेटा हमारा ट्रैवल होगा। ट्रैवल होते होते जब रिसीवर के पास पहुंचेगा तो यहाँ पर फिजिकल लेयर के पास वो क्या होगा, वो बिट के फॉर्म में होगा। और जब ये डेटा वापस से ऊपर को जाएगा, ठीक है, ध्यान देना, यहाँ पर डेटा क्या हुआ था, एप्लीकेशन लेयर से होते होते फिजिकल लेयर पर आया, फिर यहाँ से नीचे से ऊपर जाएगा। ये नहीं कि आपने एप्लीकेशन लेयर से मैसेज किया और सीधे एप्लीकेशन लेयर पर पहुँच गया, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। डेटा इस तरीके से सेंड होगा और इस तरीके से रिसीव होगा, मतलब इस मॉडल में। तो यहाँ पर फिजिकल लेयर में डेटा क्या होगा, बिट के फॉर्म में, आगे जब पहुंचा तो फ्रेम में कन्वर्ट हुआ, ठीक है। फ्रेम में कन्वर्ट होने के बाद यहाँ पर क्या हुआ, नेटवर्क लेयर ने चेक किया कि हाँ ये डेटा हमारे लिए ही था और सारे पैकेट रिसीव हो रहे हैं कि नहीं रिसीव हो रहे हैं, ये सारी चीज़ें चेक करेगा। ट्रांसपोर्ट लेयर पर यहाँ पर क्या होगा कि यहाँ पर डेटा को पैकेट्स में डिवाइड किया गया था और यहाँ पर डेटा पैकेट्स जो है वो आपस में जुड़ेंगे सीक्वेंस नंबर के हिसाब से। जुड़ने के बाद वो डेटा सेशन लेयर पर पहुँचेगा और सेशन लेयर वगैरह यहाँ पर क्या करेंगे, उसको चेक करेंगे कि सारे पैकेट्स मिले हैं नहीं मिले हैं, कोई एरर तो नहीं है। फिर डेटा जो हमारा है वो प्रेजेंटेशन लेयर पर आएगा और यहाँ पर डेटा वापस से डीकम्प्रेस होगा, ठीक है। और डीकम्प्रेस होने के साथ साथ में क्या होगा, यहाँ पर डिक्रिप्शन भी होगा, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा, डिक्रिप्शन होगा और फाइनली एप्लीकेशन लेयर पर हमें वो डेटा देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये प्रोसेस होता है सेंडर और रिसीवर के बीच में। यहाँ पर जो डेटा लिंक लेयर है ये डेटा को इनकोड और डिकोड भी करती है, ठीक है, इनकोड और डिकोड। यहाँ पर क्या होता है, इनकोडिंग होती है डेटा की, जबकि यहाँ पर क्या होता है, डिकोडिंग होती है। बात समझ में आ गई। चलिए, तो ये चीज़ आपकी क्लियर हो गई एग्जैक्टली OSI मॉडल जो है वो किस तरीके से काम करता है किसी भी नेटवर्क के लिए, ठीक है। तो ये एक connectivity model है। और दूसरा मॉडल हमारा है TCP/IP मॉडल। तो जो देखिए, अगर हमने OSI मॉडल को अच्छे से समझ लिया है तो TCP/IP मॉडल जो है वो तुरंत समझ में आ जाएगा, क्योंकि जो TCP/IP मॉडल है ये पर्टिकुलर बनाया गया है इंटरनेट के लिए, यानी कि WWW के लिए, ठीक है, वर्ल्ड वाइड वेब, यानी कि इंटरनेट को कनेक्ट करने के लिए, WW को एक्सेस करने के लिए TCP/IP मॉडल बनाया गया है। और ये जो TCP/IP मॉडल है ये OSI मॉडल के ऊपर ही काम करता है, यानी कि मेन मॉडल कौन सा है, OSI, और उसके ऊपर कौन काम करता है, TCP/IP, ठीक है। और ये दोनों ही रेफरेंस मॉडल हैं, यानी कि एक तरह से एल्गोरिदम का काम करते हैं, प्रैक्टिकल यूज इनका नहीं होता है। बात समझ में आ गई। तो TCP/IP मॉडल को हम अगले वीडियो में समझ लेंगे। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। Okay, so thanks for watching this video.